दो मुरुपान और मध्यपान सहथ के लिए हानी का रखें, इससे करक रोख होता है। एक डाल के भूल दूसरी डाल पर अपने पराग जोड़ते हैं। पता नहीं इन्हें किस बंधन ने जोड़ रखा है। ये एक गुद्रत का करिश्मा है। 1978 की एक अध्भुत प्रेम कहानी 2018 में फिर से दोराए गई। वक्त बदलता रहता है, पर हर एक प्रेम कहानी आपके सामने एक सवाल छोड़ जाती है। इस प्यार को क्या नाम दो। ये जानने के लिए हम 15 साल पीछे जाते हैं। शीतल, जल्दी आना बेटा, स्कूल बस आ रही होगी। कंचन, हाँ? देखने रही हैं आप, फर्ष पर पानी बिखरा हुआ है, अरे मेरी बच्ची फिसल कर गिर सकती थी। अरे, अगर वो गिरती तो आप पक्का उसे समहा लेते हैं। उसकी इतनी खुशी में, हम उसे डिस्टरब क्यू करें। हमें पहले से इसका ध्यान रखना चाहिए। आगे से ध्यान रखना। खायाल रखना अपना। कंचन, एक मिनिट। हाँ अंकर। क्या अदमी है। सुन्बे, राद को पी थी क्या तुने। बिलकुल अहीं, सर। तुछूट बहुत बोलता है, करीबा, ब्रेक काम करता है। काम करता है। ही तुमिं। प्रमोजे, एक आधर श्वादियों से धन्त प्रेमी इन्सान है। अगर ये बेटी को स्कूल भेजने में इतनी तहकीकात करते हैं तो सोचिए बेटी की शादी के लिए ये क्या-क्या नहीं करें भाबी मेरी बच्ची पंचियों और जानवरों को कैद करना पाप होता है ये हमारी संस्कृती में नहीं है ये बाहर अकेला बैठा था पापा बहुत डरा हुआ भी था अब देखो ना पापा अब इसका डर गायब हो चुका है शीतल पापा की बात सुनों नहीं तो मौर पड़ेगी हे रो क्यों रहे हो आज से ये तुम्हारे पास ही रहेगा देखो पापा हैपी मुझसे बात नहीं कर रहा है ओहू ये जो कुछ भी करती है उसमें खुबसूरत काइनात की कल्पना करती है कोई चीज हो या कोई इंसान ये किसी में बदलाव पसंद नहीं करती है और जो नहीं बदलते ये उन्हें बहुत पसंद करती है ऐसी है हमारी शीतल जैए इस लड़के का जैपूर में मार्बल का व्यापा है रंग रूप भी अच्छा है और पढ़ा लिखा भी आप इसका परिवार विदेश में रहता है जैजिनेंद्र पंडिट जैजिनेंद्र मेरा बच्चा बाई पापा बाई बच्चा मेरी बेटी को अगर बेहत खोशाल जिंदगी दे सकता है तो वहां लिखे टॉप फाइव में से ही कोई एक मेरा दामाद बनेगा आई एस आई पीएस सीए डॉक्टर साइन्टेस्ट बिल्कुल जबकि पिता ने बेटी के लिए अपनी मन पसंद लिस्ट बनाई है पर बाहर के टपोर ही क्या शांत रहेंगे वो कभी भी बीच में आकर करना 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 इसका नाम है स्रीराम चंद्रमूर्ती इसने नाम छोटा कर लिया क्योंकि इसकी कर्तु तुसे भगवान का नाम खराब हो रहा था अब यह है चंद्रमूर्ती ए बोटल फेक्ट आब इस्तैं आल बोट हो रहा रहन्स द। भई वे लग सुपर, अब ये पैसा मेरा है ये बिल्डप शॉट था अरे बात बात में जो भाग को अपने रोते जीवन में कभी वो यारो रोते ही रहते और कुछ ना वो कर पाते अरे लानत है उन पे जीना मरना हसना रोना लाइव का ये ही किसा रे कभी हार ना कभी जीत ना रोस का ही ये किसा रे जीनियस है बंदा वो जो न टेंचन लेता है रे जिन्दा दिल है इंसा वो जो सदा खुश रहता है रे प्रस पे रहने की सोचना माइनस में तू न जा भईया रे मौजी कर ले अरे जी ले जरा खुश रह ले अरे हस ले जरा अरे कल की ना सोच जरा रात होते ही मेरे भाई का मूर चेंज हो जाता उसके बाद तो बस धमाल है मौजी कर ले अरे जी ले जरा खुश रह ले अरे हस ले जरा अरे कल की ना सोच जरा हुआ हुआ है किसी को इंट्रेस्ट नहीं हो या क्यों साथ कहते हैं उस कॉलेज ने मुझे पास किया क्या मैं अपनी मेहनत से पास नहीं हुआ क्या फस्ट रैंक आए ना तो टेंशन ना लेना कॉलेज की लाइफ में एह होता रहता आली तू फोकट का ड्रामा तू ना करना जितनी भी जिन्दगी हस के तू बिता दुनिया को गोली मार तू गम तू सारे भुला दे वॉल्ड में नंबर वन है तू गोल्ड मैडल तू ला दे साकसेस बस मिलता उसी को जो ना ही मत हारा कभी बीरे मौज कर ले अरे चीले जरा खुश रहले अरे हसले जरा अरे कल की ना सोच जरा और सुबे सुबे पॉकिट मनी के लिए हमें उनी की पास जाना परता है मौज कर ले अरे चीले जरा खुश रहले अरे हसले जरा अरे कल की ना सोच जरा एक्षेल करेंगा जाइज वे में द सब्सक्राइब चप्षेला एक्षेल में में दिंग दूसर तो टेंग लिपेल चजबा तू रख दिल में हिम्मत तू रख दिल में मुश्किल हो कितने भी ना तू रुख ना रे खतरों से नडर ना पीछे तू ना हट ना रहना तू जोश में आगे ही बढ़ ना रे हापी हापी गाना गाके यार इंजोई करना रे चीत उसीने है पाई होसला जो नहारा रे कंफ्यूजन में रह के कभी भी टाइम वेस्ट ना तू करना रे मौज कर ले अरे चीले जरा खुश रह ले अरे हसले जरा अरे कल की ना सोच जरा मौज कर ले अरे चीले जरा खुश रह ले अरे हसले अरे कल की ना सोच जरा ए भगवाद तू नहीं चुद्रेगा बहुत धर्निवाद आपने हमारी मदद के लिए आज का पैसा मुझे टाइम पर मिल जाना चाहिए अरना तुम मुझे अच्छी तरह जानते हो आपने हमारी मदद करके हमता है इस बात के लिए हसान मारने की जरूरत नहीं है जीजा जी जीजा जी अरे इसको सरा यह सच है ना आपके बेटे की वज़े से हम लोगों ने अपनी सारी रात तरतें में गुश्यारी क्यों पियर वो पीता है खिड के हमारी तोडता है अगर आपने उसे कंट्रोल नहीं किया ना यहा सब कुश तोड़ देगा जीजा मैं तुझे एक आइडिया दूँ उसके रात भर बाहर रहने की वज़े से हमारी कौलोनी चोरों से सुरक्षित है जिसका बाप पहले इतना बिगड़ा हो उसका बेटा क्या खाक सुद्रेगा हाँ हाँ आरी हूँ आरी हूँ बेटिया घार आ गई अभी तक नहीं आई आज इतना लेट कैसे हो गई पिर से आप किसी के गैरंटी ले आए हरे वो लाला राम की बेटी आप पूरे गाउं की बेटियों के गैरंटी लिये जा रहे हैं देखेगा एक दिर आभ ही मुसिबत में आ जाएगे इन्हें दूसरों की समस्या खुद की समस्या लगती है इनका नाम है बाबूरा, किसी को दुख में देखकर, इनका बाया अंगुठा हर किसी की जमारत देने के लिए बाद्य हो जाता है मुझे पता है, एक दिन सब को बेच कर दूसरो की गया रखते लोगा अपना मुँ और ये रेडियो बंद करोगी, कब से कोशिश कर रहो पर सो नहीं पा रहा, अगर आठ घंटे की नीद ना ली जाये तो हिल्थ बिगड़ जाती है, इतना टीवी देखते हो, फिर भी पता नहीं है, सब अपने मनमानी करते रहेंगे, मा तो कभी मेरी स्वंती ही पता नहीं ये कब मुझे समझेंगे, तो आप बड़े ग्रेट हो पापा, इतने सालों से मा को जहलने के लिए आपको आसकर मिलना चाहिए, और को एक नएक दिन मिलेगा, तो ये अभी देख रहा है, जब हमारी शादी होई थी, ये मायके से ससुराल उसी बस में आती थी, ये क्या, कितनी बार कहा है तुससे की पानी इस तरह मत प्याक, मारूंगी तुझे, बच्चो की तरह पीती रहती, तो फिर से शुरू हो गई, ये ले पकड़, नाश्ते में क्या है, फिर से इडली, रोस का यही ड्रामा है, क्या टाइमिंग है भईया, लंच के टाइम पर आप नाश्ता कर रहे हैं, दिनर के वक्त लंच, सही है, मेरा जनम अमीर खांदान में होना था, दुरभाग इसे यहां हो गया, इस घर में किसी को मेरे टाइमिंग और पसंद की परवा है, हाँ, हाँ, मुझे भी यही लगता है, हास्पिटल की नर्स ने मेरे बच्चे की जगा तुझे रख दिया होगा, भाया, आपके लिए फोन है, और कौन वही होगा, तेरे बगरत उनको चैन नहीं, हाँ, बाई, बोलना, तू वही सड़क के ना ले रुख, मैं अब भी तुरंट आ रहा हूँ, ओके, मा, हाँ लव यू, मा, कहता है कि अमीर हूँ, बेवकूफ, मुझसे ही पैसे लेकर जाता है, हमारी संस्था वाल उफ काइनिस की मदद करने के लिए, मैं आपको थैंक्स कहना चाहती हूँ, आंटी, कोई बात नहीं बेटा, प्लीज दोस्तों और रिष्टदारों को भी बताईएगा, इस से गरीबों को मदद मेलेगा, ज़रूर बेटा, अंकल, अपने कॉलिक्स को भी बताईएगा, वाल उफ काइनिस के बारे में, थांक्यू, थांक्यू, इसे जाने मत देना, हमारी इस चंदू के पास मार्मिट के अला महर को कामी नहीं नहीं लड़कियों को ब्लैक्मिल करना गलत है या नहीं बिलकुल गलत है, अगर कोई तुम्हें गलत मैसेज करेगा तो तुम क्या करोगी, उसके दाथ तोड़ दूँगी, यहीं करती ना, तेरे कहते ही तेरे बाप न मैं तुझे फोन दिला दिया, अगर उनकी इजट उनका समान करता तो अइसा नहीं करता, सॉरी मुझे नहीं, उसको जाके बोल, सॉरी सिस्टर, थैंक्यू भाईया, थैंक्स मत कहो, यह तो हर भाई का कर्तव्य है सॉरी मुझे लजपर तेरे को का वाईयों तू अजए उनका समान करता उनका साओयी उनका समान करता दोपे जागर वाईया लागर वाईयलू थांक्यू, वेल्पूट, थांक्यू, मुझे क्यापिचीनो चाहिए, तुम वह ही आदर कर देना, एक कारमल मकीटो और एक कैपिचीनो, तेक इजी ब्रो, काम हो गया, क्या मेडम, स्वज भारत अभियान, एसा नहीं है, इसे अकेले यहां नीचे डर लगेगा, और डस्ट बिन में अंदर सब इसको फ्रेंड्स बना लेंगे, इसे भी खुशी मिल जाएगी, ये लो, थांक्यू, इस ओक्यू, हाई, मुझे आपका कॉंसेप्ट बहुत पसंद आ जाता है, येस, see, ये मेरे 10th की माक्षीट है, स्कूल में फर्स्ट, ये इंटर विडियेट है, जिले में फर्स्ट, और ये मसेट एक्जाम में स्टेट में फर्स्ट आया था, इंजिनेर्य और एम्टेक में कॉल मेलिस्ट, मैं इस कमवणी में काम करता हूं, मंत्ली सालरी यह मेरा पासपोर्ट है यह मेरा अमेरिकन वीजा है नाव एम गई टो सेटल इन युएस फुल पाकेज पहले पानी पी लीजे मुझे यह प्रपोजल पसंद नहीं मुझे पता है कि तुम अपना बायो डिटा क्यू बता रहे हो लाइफ सेर्फ ग्रोथ के बारे में नहीं है तुम जियोगे कैसे यह माइने रखता है और इस फोल्डर में मुझे तुम्हारी लाइफ दिखाई नही चलो मैडम अपनी शर्ट टिक कर लो थांक्यू सॉरी मैं लेट हो गई तुकल कहां बिसी थी दो दिन से एक लड़के को देख रहे हूं किसी ने एक लड़की को रॉंग मेसेज भेजा तो उसने उस लड़के को बहुत मारा यार ऐसा क्या मैंने आज भी उसे देखा पता है वो क्या कर रहा था वो रोड़ पर एक लड़की के खोली कमर देखकर मसे ले रहा था यार तो बत्तमीज होगा बेशर्म है पर अच्छा इंसान है पता है उसने उस लड़की से शर्ट को ओठी करने को भी कहा था तुम सड़क चाप लोगों के बारे में मत सचू पर उसमें कुछ तो इंट्रेस्टिंग है अरे बाबाब जाबाब बाबबाब प्रिया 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 प्रिय टेंचमतल वाई एफ दरोरी वाहँ है हर रह रहुत करतीञ एफ बात करया है हमने इसी नर्के की बात करोय थी परेख पोरेपखे लूटे कि लूप अजे लूटेंज only कर दूँते कि लूम! बहुत बढ़िया इस बढ़िया है, बढ़िया दुखता तरहां है मजा आगा जब रहा है, सचलिप बहुत पपादोर है बढ़िया थेनक यू है बहुत मैनद गिया, बहुत अछहा कुछक ये लो थेनक यू कमाल कि ती कर दा ठैक यू तक बिल्क्त प्लस्या ठैक्स ध्क्रहों एना त्तंस प्लस्ट प्लस्ट थालंCR रहे लए जूरे या वसने खेखे जब इनस थी जटेखолот अरण अप्रण वरेको थेंक्स को तुम्हें अच्छा किया यह यह थैंक यू वेलकुम आवास और नाराय अरे भाईया आप कैसे हैं बच्चे और भावीजी कैसे हैं वो सब भी ठीक है हाई अंकल हाई कैसी हो बेटा अच्छी हूँ यह बेटे की शादी का का मतलब हमारे साइंटिस्ट बेटे की और आप लोगे एक पहले पहुंच जाना फिर आप अपनी बेटे की शादी कप करेंगे अच्छा लड़का तो पहले मिल जाए तुम ज़रा जाकर कॉफी लेकर इसे अपनी जिम्मदारी समझनी चाहिए कब तक ऐसे अकेले काम करोगे इसकी शादी भी करनी है अगर यह अपनी जिम्मदारी नहीं उठाएगा तो कैसे चलेगा मैं तुम्हें एक इंफर्मेशन दूँ हम गैस सिलिंडर का कभी इंतजार नहीं करते राशिन के लाइन में कभी भी नहीं लगते बिजली बिल ना भरने पर फाइन नहीं देते पता है क्यों क्योंकि हर जगह इसके दोस्त मौजूद है और इसी की वज़ए से मेरी बाउंडरी वाल में कोई लड़का मेरी बेटी को लव लेटर नहीं फेक सकता पता है क्यों जैसा तुमने कहा हमारे पहले मेरी हाथ के कॉफी पियो यह सिर्फ बोल ऐसे रही है वो अपने बेटे से मुझ से जाधा प्यार करती है आपको बुरा लगा हो तो सौरी बेटा जैसा भी है वो मेरा है भाई बोलो बड़े भाई बड़ा नहीं मैं कनक राओ बोल रहा हूं हाँ बोली न अंकल तेरा बड़ा भाई हमसे पंगे ले रहा है उसे यहां से लेके चला जा उसके लिए अच्छा होगा मैं अभी आता हूं अंकल वाल ओफ काइडनेस जो देना है दे दो और जो लेना है ले लो यह कुछ नई चीज लगती है कॉंसेट पता नहीं किसका है पर मस्त है भाई मेरा स्काप देखा क्या मैंने तो नहीं देखा क्या मैं अच्छा राग जाता है झाल झाल चलो स्पेवड़े से पूछते हैं हलो भाईया ये चंदू इसी कॉलनी में रहता है क्या चंदू को यहां कौन नहीं जानता है मस छो रहा है मैं उसे पानी मांगता हूं तो वह मझे दारू देता है अंकल चंदू कैसा लड़का है चंदू ना बहुत अच्छा लड़का है कालोनी में कोई भी प्रॉब्लम हो भई ही खड़ा रहता है क्या उसे तुम्हारे भी खिड़की तोड़ दी रोज रात को दारू पीदा और तोड़ फोड़ करता है किसी काम करने यह वो चीची हां चंदू को जानते हो वो लंबे सिक्स मारता है लोगों के खिड़कियां टूचाती है मेरा पक्त का दोस्त है अगर तुम्हे कुछ काम है तो बताओ मैं सेटिंग करा दूँगा ने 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 इनसे पूछो यह मुझसे बहतर जानती है क्यों बेटी चंदू से तुम्हे क् सब्सद्वें सबक्राइब आणता है कर्で मैं है ऐसे प्यार करने से पहले वही कर रहीू हु प्यार ओं में पनाहँ चंदू इने का बेटा है 2000 पता नहीं क्या हो गया इन लड़कियों को रखफ़ आती हूं अजी हमेशा कबाड को यह रिप्यर करते हैं हमेशा रिपयर करत खामोश बैठी हूं कि एक नए एक दिन तो सुधर जाएगा और जनाब को लड़कियों का पीछा करने से फुरसत मिले तम ना मार्केट में किसी से जगड़ा करके आयो किया मा कौन सी लड़की मुझे तो बस तुम से प्यार है तू नहीं जानता पूरी मार्केट में वो तेर आप पर नहीं जी मुझे तो अपनी सास पे गुसार है जो इन्होंने तेरा नाम श्री राम चंद्रा रखा तेरे दादा जी के नाम पर अरे बीच में तुम मेरी मा को क्यों ला रही हो मेरी मा तो देवी थी उन्हें कुछ कहा तो आपको बुरा लगा कुछ ताचा हाँ एक सिगरट दना है यह लो बैठा चंदू कल का नो में एक लड़के आई थी तेरे बारे में पूछ रही थी लड़की हा लड़की करेंगा क्योकि तु अमेसे अपकड़ा जाता है एक मिन्ट छोटे भाई आप क्या हुआ यह नदी की मतली पका कर तुझे भीटूंगा ठीक ठीक है वेज़ दुना अरे क्या कर रहा है क्या तुमुझे देगा क्या चाहिए एक लड़की पूच रही थी स्कॉस बोटल ने सी थी बस थोड़ी पत्तमीज थी गैर्फूल ओके राइबर काड़ी लेकर आप वेदल चलने में मुझे तकली होती चल मुझे गैरेस तक जाना है ड्रॉप कर देगा हाँ चलिए ना भूर है था याइस घर पर तेरी माँ किस नड़की की बात कर रही थी पापा मुझे नहीं पत। एब मेरें भी में कन्फूजिंग कन्फ्यूजां जा वह लड़की जब भी तेरे सामने आएगी की किलिए कर ले neurolog का ने वहीं के वहीं के है कर दूँग कर दूंगाँ ओके चंदू बाइपा बटा एकबार ऐसा क्लच बार दे ठीक सर अ अब यह सब नहीं लड़की के बारे में बता है अची है एक बारे में प्रॉटी के पूल होती है तो हॉचिए है चले एक स्मॉल मार के बात अच्छे बताओ यहां पर चंदू को ने समझ गया बाई यह पार्सल लेकर आया था चंदू को नहीं जानता फ्रिया क्यों आया चल जा तेरे लिए पार्सल है दिन में अपनी किसी को परवा नहीं रात में किसने पार्सल देखिया अरे ऐसे हमारे फैंस हो तो हमें भी दस बोटल मिल सकती है जो तुम्हें ढूंड रही है मैं वही लड़की कौन है यह लड़की जो मुझ में इतना इंट्रेस्ट दिखा रही है आखिर कौन है यह लड़की स्कॉच जैसे ही होगी पर उसे ढूंडेंगे कैसे जाओ बड़े भाई अब तुम्हारी वाली को धूंडे की जिम्मिदारी जो है ना मेरी लेकर अरे भाई लगता है कोई दूसरा कोरियर वाला रहा है मैं अभी कोरियर लेकर आता है चुप कर वे यह गलत है कैसा लगा स्टेप माइकल जैक्सन मेरे लिए सब्सक्राइब यहां बदमाश घूमते रहते हैं हम यहां शांती और इज़त से पीते हैं अगर कुछ गलत हुआ तो हम पर ब्लेम आएगा विया दर सेकेरिटी आफ दिस कॉलनी यह ना भाई पीना निया तुम लग प्यो मेर करें नहीं है नहीं मुझे नहीं लगता इस टाम यह क्या कर रही हो वह मेरी फ्रेंड इडिक तो नहीं रही है कॉलनी कोन साव लोक सी ब्लॉक 45 शी ब्लॉक 45 वाले ने घर बेच दिया मुझे बताया भी नहीं पर सी ब्लॉक उधर है कि इदर के आरें और चंदू सब खीक है मैंने बताया नहीं यह बदमाश लोग घुमते हैं अरे सुन है चलो को लोनी में सब गदे हैं मुझे चोड़ कर तक पढ़ाई किया ग्राजुएशन पास्या फेल पास आउट मेरी बेहन सेकेंड यहर में वह बड़ी तेज है मेरे जैसे नहीं एक मिनट है है कि कोई अमारा पीच्छा कर रहे है क्या तो मुझे नहीं लगा क्या कि तुम कंफ्यूज क्यूं हो मतलब नहीं कुछ नहीं चलो चलो मुझे पता चला एक लड़की मेरे इंक्वियरी कर रही है बड़ा कन्फूजिंग लग रहा है वो डायेट मेरे सामने आ जाती तो कन्फूजिंग नहीं होता न है न आ गए यह राज सी ब्लॉक पॉटिफाइब जाओ एक मिनट तुम्हारा नाम क जाओ वो लड़की खुछ नहीं जाओ बहुत कन्फूजिंग है पहला है प्यार ये पहला नशा पहला एहसास है ये पहला नशा पहला खुमार है ये दिल पे छाया पहली तपा कोई दिल को छुआ थोड़ा है जुनूम थोड़ा है सुकूम ये दिलो की है पे करारी पहली तपा ये तो हुमारी पहली तपा ये तो छाई है बेता भी पहली तपा हुई पेछेनी पहली तपा हुई पहली तपा मुझे रब की दूआ सा तु ही लगे मुझे रियल हीरो सा तु ही लगे मेरे खाबों का रजा तु ही लगे मेरे दिल का शहजादा तु ही लगे मैं तो रगी हुँ तेरे रग में मेरे तिल को मिला सुकुम तु जो मिला जीने का ये नया जो नू मिला मुझे मिली है मेरी मंजल तु जो मिला मेरे जागे अर्मा तु जो मिला लगे आया कर दो गलाव कि अपलाविक अभाल में लुख में लुख जया काद लूझे लुख जब देड़ों मुई पाई! मुई पाई picture! पहला है प्यारिगे पहला नशा पहला एसास है ये पहला नशा पहला खुमार है ये दिल पेचाया पहली दफा कोई दिल को छुआ थोड़ा है जुनूम थोड़ा है सुकूम ये दिलों की है बेकरारी पहली दफा अजब सी ये खुमारी सफा ये तो छाई है बेतादी पहली दफा हुई है ये बेचानी सफा मैं सोडा में क्या मिक्स करूँ पानी में क्या मिक्स करूँ तुझे पता है ना मैं नीट बिलकुल नहीं पीता अपना मनोज बोड़े नशे में पार दुब भबस की जा रहा है इसलिए कस्टमर केर पर वो शिकायत कर रहा है शिट पर बॉटल पर से कस्टमर केर का नंबर ढूड़ने वाला आइडिया कमाल है मनोज भी कमाल है भाईया एक दिदी ने आपके लिए ये लेटर भेजा है कौन है यह लड़की ये सब लिखकर ये करना क्या चाहती है यह लड़की ने हमें से किसी को लव लेटर दिया है यह लव लेटर नहीं फिल्मी गाना लग रहा है यार गाना आया जो भी है मेरा है इसे कोई खासाद में पड़ेगा पॉल में 50% का डिसकाउंट लगा है सुन लव लेटर पड़ेगा क्या लव लेटर पड़ने में मुझे शरम आती है एड्रेस लिक हेलो भाई या कर रहा ह इसादी करना लो अचार अचार यहां पर अपना काम बन जाएगा ना चलो अंदर चल के देखते हैं यह यहां पर शट दिखाना जरा यह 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 शट कैसा बढ़िया ना तुम लव लेटर बढ़ो के नहीं से बाई अरे हम लोग उस लव लेटर को बाद में पढ़ेंगे न यह शट पहन की दिखाना बस लगेगा और दिखाना भाई कितनी की है हां ममी शॉपिंग मॉल में हां मैं आ जाओंगी बाई सुनिया जी हां मैं आपसे बात कर रहा हूं कौन है हेल्प चाहिए एक लव लेटर है कि आप उसे पढ़ देंगी मैं पढ़ दूं क्या पढ़ द तुम चंदू हो ना जी मैडम यह लेटर मेरे दिल के किसी चाहने वाले ने लिखकर भेजा है आप पढ़ेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा डियर चंदू हां चुरालिया है तुमने जो दिल को नजर नहीं चुराना सनम है है भागवान फीलिंग बहुत अच्छी हो रही है अब तो यह फिलिंग मुझे नहीं पड़ेंगी तुम मेरे साथ नहीं हो लेकेन आहर पल मुझे तुम्हारा एहसास होता है दीरे मेरे बीच में कैसा है ये बंधन अन्जान एक इस एक इस रिपीट कीजिये ओर इस और अए कैसा है ये बंधन अन्जान झढंग तो याओ, याओ, ये लेटर तो सीदा इखना नहीं भर गया मैं तुम्हारे लिए और लिखना चाहती हूँ पर मेरी फीलिंग्स के सामने इस दुनिया के सभी शब्द कम पड़ जाते हैं इसलिए इतना ही लिखा मैडम जी ये भगवान भाई सुन ये लेटर एक लड़की ने किस किया और अभी आँ से निकली है अभी आए शटकार है मुझे लगता है मैं उससे प्यार करने लगी हूँ तो मैं अज़ा क्यों लगता है कि तुम्हें उससे प्यार हो गया है जब दो लोगों में प्यार होता है तो फाइव सेंसस कनेक्ट होने चाहिए और वो लेटर लिखते वक्त मुझे उसी का एहसास हो रहा था वो फीलिंग डिस्क्राइब नहीं कर सकती अभी उस लेटर को भूल जाओ आगे क्या हुआ वो बताओ दिल करता है कि उसे सुनती ही जाओ इतना काफी है मज़े तो सुनके ही मज़ा आ गया वाव ये तो बड़ा थ्रिलिंग है वो फिफ्ट सेंस कौन सा है टच जो कुछ भी अभी हो रहा है ना मैं उसे लेकर बहुत एक्साइड़ हूँ ए रुप बोलो भाईया किदरा दूद पीएगा भूस्ट मिलाके पीओंगा जाराएक बूस्ट सेंस ना लेटर देने वाली को पैप़एगा जांते के बयूख दूस्त भाईया भाईया बूस्त बूस्त भाद में पीले ना आजा तो ग्रिकोट खेलने दो अज रो, अया झाल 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 मुझे ढूनने की बेचैनी तुम पर बहुत जचती है झाल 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 सीने से जो तू लगा दिल ने मेरे कहा प्यार तो था ही ये होना लव में दिल तो था खोना मुझे को तेरा ही ये ही था होना प्यार रूह में तेरी था रहना रूह में तेरी था रहना प्यार तुझ को ही था करना मा बाद में फोन करता हूँ ठीक है सुपहिट सौंगे तुम्हे पसंद है मुझ से जाधा मेरी मा को पसंद है मुझ में तू है मिला दिल में रूह में ख्यालों में रक्स तेरा दिन में रात में दिल को जुनू है चरहा तेरा मुझ बे सुरूर चरहा नशा तेरा I miss you मैं लिखता हूँ I love you मैं कहता हूँ सांसों में रहता तू बातों में रहता तू I miss you मैं लिखता हूँ I love you मैं कहता हूँ सांसों में रहता तू बातों में रहता तू सांसों में रहता हूँ I love you तू ही है जंदगी तू ही है बंदगी तू मेरी है खोशी है जब तू मुझे को मिरे दिल को मिले सुकू जहा तू वहां मैं तू ही है मेरी खुशिया तू ही है मेरे जीन की वाचा I miss you में लिखता हूँ I love you में कहता हूँ सांसों में है रहता तू बातों में है रहता तू I miss you ये कहता तू I love you ये कहता तू सांसों में रहता तू बातों में रहता तू ठीक है तो MVP के नई प्रोग्राम में हम अपने Wall of Finance का प्लान करते हैं Take care of all permissions हेलो क्या कहा चंदू हास्पिटल में है ओमनी आरके वो ठीक तो है ना क्या हूँ एक दिन आस्मान में उड़ोगी Hi Bye क्यों ना चपाती और चिकन कॉम्बिनेशन बहतरीन है ट्राइ करो क्या सारी पतियां और हरी सब्जियां मेरा इंतिजार कर रही है तुम लोग का कुछ नियों सकता अरे खा ले ना बड़े प्यार से बोल रहा हो क्या प्रोब्लम है मुझे क्या प्रोब्लम है क्या प्रोब्लम है बोल हमने कॉमेंट किया उसे तु कॉंप्लीमेंट भी मान सकता है कॉंप्लीमेंट कैसे देता है बताओं चंदू इन्ही कॉमेंट और कॉम्पलेमेंट में अंतरपता होना चाहिए कॉमेंट नहीं करेंगे अब ये कभी किसी पर कॉमेंट नहीं करेंगे स्फुमें असा लगता है Bliss किसी सवहां कर भी कॉलनी में तो बहुत लोगते ने कक्र अंतर है हों जब में इसके साथ रहती हूँ तो मैं बहुत खुष रहती हूं सिर्फ मैं नहीं इसके आज पास रहने वाले सब ही खुश रहते हैं ये मेरे साथ होता है तो मैं सेफ फील करती हूँ तुम्हें एक बात बताओं ये इस दुनिया के हिसाब से नहीं बलकि अपने हिसाब से जीता है मुझे इतना प्यार दोगी इसके बदले में मैं तुम्हें क्या दूँगा कुछ भी देने के जरूरत नहीं पूरी जिंदगी साथ दो इतना काफी है क्या हुआ ऐसे परेशान लग रहे हैं सुनिल जेन की बेटी किसी लड़के से प्यार करती थी और इसी के सद गई हमारे सुनिल की बेटी हाँ हमारे सुनिल की बेटी इस बारे में जानने के बाद उसे गाउं से बाहर कर दिया गया इससे परेशान होकर उसने सुईसाइड करने की कोशिश थी स्विसाइट यह बेटियां कैसे अपने माबाब की फीलिंग्स उनके इमोशन्स को भूल जाती है क्या उन्हें जरा भी ख्याल ने आता आप टेंशन मत लेजिए हमारी बेटी को हमारे प्यार की कदर है अभी सो जाए तुम जाओ मैं सो जाओंगा यह नाखुन इतने क्या बड़ा है यह नाखुन नहीं मेरी दादी है उनकी नाखुन और मेरे नाखुन बिलकुल एक जैसे देखते हैं इसलिए पापा हमेशा कहते हैं कि मैं अपनी दादी जैसे देखती हूं थाय दादी मैं हूँ चंदू आपकी तरह ही मैं भी इसका साथ जंदेगी भरनेबाऊंगा दहाने के वाद अपने आप चल जाएगा यह वैसा ही रिष्टा है जैसे आप तलाश रहे थे यह लड़का एकदम बेदाग चांद जैसा है मैडम यह मुझे सीडियों के पास मिला बच्चा सोया नहीं तरह पापा बस सोने ही जारे हूँ हम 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 प्रमोट जेन बात कर रहा हूँ हम अजार प्रमोट जेन बात कर रहा हूँ जेजिनेंद्र नर्सरी कमाल की अंकल बुलीन अंकल मुझसे क्या बात करनी थी क्या मैं पूछ सकता हूँ रात को तुम मेरे घर क्यूं आये थे उस वक्त आपकी बेटी ने मुझसे आइस क्रिम बंगाई थी आखिर प्यार करता हूँ मना कैसे करता क्या तुम जानते हो इस दुनिया में महान लोग सबसे पहले क्या करते हैं? प्यार करते हैं लव अकर काबिलियत के हिसाब से इसका टिकेट मिलता ना तो कोई भी कोई भी उसे खरीद नहीं पाता ये देखो ये लड़का कलेक्टर बनने वाला है फादर रिटार्ड प्रोफेसर है इजदार खांदान, धन दौलत, सब कुछ पॉफेक्ट है मेरी बेटी उस घर में बहुत खुश रहेगी ये मैं मानता हूँ ऐसा नहीं है अंकल चंदू का साथ पाकर वो सबसे जादा खुश रहेगी तुम जैसे शराबी जिनकी सुबह हैंगोवर के साथ होती है किस भरोसे पर मैं तुम्हें अपनी बीटी का हाथ दे दू छे फिट मेरी हाइट है कलर भी लगबग आप लोगों जैसा ही है देने के लिए मेरे पास प्यार है इसके अलावा और क्या चाहिए इतना काफी है अंकल ये नरसरी आपकी है क्या बताता हूँ सब बताता हूँ हैलो कौन बोल रहा है हाँ नमस्कार बाबुराव से बात हो रही है हाँ जी बात हो रही है मैं एक मैरेज कंसल्टेंट हूँ मुझे पता चला है आपकी बेटी शादी के लाइक है एक अच्छा रिष्टा आया है क्या बोलते हैं ए बगवान अच्छा रिष्टा हम हाथ से क्यो जाने देंगे पर फैमिली अच्छी है ना हाँ फैमिली बहुत अच्छी है उसके पिता एक महनती इंसान है फिर तो ठीक है पर लड़का क्या करता है वो शरीफ तो है ना और वो आउकरी करता है या व्यापार वैसे अभी तो वो कुछ भी नहीं करता है बेकार बैठा है आपके कहने का मतलब है कि वो कुछ भी नहीं करता पर लड़का देखने में बड़ा अच्छा है उसकी लंबाई छे फीट है मेरी बेटी मेरी मा पर गई है हमने उसे लाड़ प्यार से पालना है नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है आप उसे नहीं जानते वो शादी के बात खुद बदल जाएगा फिर जिमेदार भी हो जाएगा बंद करिये अपना वो एक नाकारा इंसान जो अपने बाप के पैसों पर जीता हो ऐसे इंसान को शादी के बारे में सोचना भी नहीं चाहिए और आप तो समझदार हैं आगे से सोच समझ करिश्टा बताईएगा ये बताईएगे इसे लड़के से अपनी बेटी के शादी करवाएंगे टाइम पास बहुत हुआ रखिये फॉर सुन लिया तुम जैसे लोगों का प्यार में पढ़ना ठीक है पर शादी के लिए तुम्हें काबलियत चाहिए तुम्हारे पापा या मेरा सोचना गलत है क्या कि बेटियों को एक अच्छा जीवन साथी मिले मेरी बेटी के साथ मुझे भी तुम पर भरोसा होना चाहिए और मेरा भरोसा जीतने के लिए तुम्हें क्या करना है तुम्हें पता है एक मिनिट तुम्हें पता है तुम मेरी नजरों में कब बद लोगे जब कोई बाप रिष्टा तुम्हारे ले लाएगा तब यहां आना मैं अपनी बेटी दे दूँगा तब तक शीतल को इस बारे में पता नहीं चलना चाहिए चोटे भाई तुम्हें ऐसा क्यों बोला उसमें उसका बाप अच्छा आदमी है तब यह तो चंदु को यह सब करने के लिए उसने कहा है ए उसका बाप किसी अच्छी आदमी शादी करेगा अपने चंदु से नहीं अरे इसमें कौनसी बड़ी बात है ये भी बदल जाएगा ये पिशले दस साल से दारू छोड़ने की कोशिश कर रहा है जब इसकी हड़ी टूटी थे और प्लास्टर चढ़ाता न तो उसमें दारू चुपा रखी थी बुरी आदते इतनी आसानी से नहीं जाती है पर लड़का क्या करता है वो शरीफ तो है ना वैसे फिलहाल तो वो कुछ नहीं करता बिकार बैठा है ऐसे लड़के से अपनी बेटी के शादी करवाएंगे जब कोई बाप तुम्हारे लिए रिष्टा लाएगा ना तब यहां आना लगता है ये बुरा मान गया मुझे लगता है अच्छा चलता हूं पर यह शुनमा मुझे जितना डाटना है तो माजी डाट लो फेर कल से डाटने का मुझे अच्छा बनने जा रहा हूं पता नहीं अलाम काम कर रहा है या नहीं है सुनमा एक ग्लास दूदे ना यह लिए गुद नाइट पेटी तेरा भाई उठ जाएगा ना सुनो मा मुझे नाष्टा दो क्या हुआ है ऐसे क्या देख रही है इतना शॉक में क्यों हूँ गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग इडली के लाब कुछ और नहीं बना सकते हैं मैं कल से मेरे लिए पूरी बनाना ठीक है बेटा सामर है क्या नहीं बेटा यह लिए मुंबे की चतनी नहीं बस लोगया बेटा एक और इडली ले लिए मा कितने दिनों के बाद मैंने भाया के साथ नाष्टा किया है रखकते हैं आपने कही और रख दिये किया वहीं होगा बेटा यह कहीं रखा होगा बेटा मैं है नहीं है तुने कहीं देखा क्या नहीं भाया मैने नहीं देखा यह रहे तेरे सार्टिफिकेट्स मुझे पता था कभी ने कभी तुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी मिडिल क्लास फैमिली के लिए वर्दान की तरह होता है ठैंक्स पापा हलो अनिल भाई में आ रहा हूँ तू अफिस में ना अरे रुग्जा भाई आज मेरे बॉस का मूड खराब है मैं बताऊंगा तुझे का बाना है प्लीज डॉंट मैंड रहा हूँ तुम यहां क्यों आए हुआ है अन्टी हाँ अन्टी अरे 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 ले ने बिटे रहा हूँ यह शीतल है फ्रेंड यह तुम्हारे लेल लेलो एक्चली लड़की को तरीका नहीं पता आप तो समझदार है ना चंदू फोन दो ना इदर जाके खड़े हो चले एक फैमिली फोटो लेते हैं यह हमारी फैमिली है अच्छी है ना आप जो अलो मैं हू कलयानी यह लो कलयानी हलो फील कहां हो यह थी कलयानी अलो क्या तुम दुल्हा बने हुए हो और मैं दुल्हन ऐसा लगता है घोड़े पर बैठकर तुम मुझे लेने आ रहे हो यह सपना सच होगा ना यह क्या है दाग चान्द की खुबसूर्ती बढ़ाता है और चंदू मेरी तुम अगर इतना प्यार करोगी तो मैं इसके बदले कुछ दे नहीं पाऊँगा तुम वहां आकर मेरी सपनी को पूरा नहीं करोगे बाई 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 अगर वह पैसा होगा मैंने कभी नहीं सोचा था मतलब अगर वह पैसा नहीं दे सकता है तो गरेंटे बनने का क्या मकसर था साइन करते वक्त नहीं सोचा था कि पांच लाख विबे कहां से चुकाओगे थोड़ी मोहलत और दे दीजिए अगर वक्त दूंगा तो पैसे लोटाओ दोगे कहां से लोटाओगे हां इस घर की निलामी करके मुझे मेरा पैसा मिलेगा बस एए चंदू चंदू कैसे हुई अपने से बड़ों का कॉलार पकड़ेगा तू मैंने सोचा था कि तू इंसान बन जाएगा पर तू गुंड़ा का गुंड़ा ही रहेगा भाई साब माफ कर दीजी ये बहुत शरीफ है इसी का खामियाजा भुकत रहे हमें तोड़ा टाइम दीजी ब्याज के तौर पर यह दिन ना देखने पड़ते हैं बेटा होना ही काफी नहीं है बेटा बन कर दिखाना पड़ता है मेरे गलतियों के सजा उसे क्यूं दी ये सब उस लाला राम की वज़ा से हुआ क्या हुआ यार सब ठीक तो है मैं क्या करता दिल की वज़ा से मजबूर हूँ जब मुझसे कोई सहता मांगता है तो अपने आपको रोक नहीं पाता कभी-कभी अच्छाई भी हमें खून के आशो रोलाती है रामा राव जी मुझे आपका घर चाहिए बिना मेरे नोटिस के और बिना मेरी पर्मिशन के आप अपने घर की एक टाइल भी इधर से उधर नहीं कर सकते मेरी बात सुनो वो घर ही नहीं उस घर से मेरी पतनी की सुनेरी यादे जुड़े हुई है वो सारी यादे हैं मैं आपको मुझे बेचने के लिए कहना हो रामा राव जी मार्केट रेट से जदा रकम देलवा दूंगा मैं अपनी पत्नी की यादें तब तक संजोई रखूंगा जब तक मैं जिन्दा हूं जलता हूं भाई तादा जी सिर्फ सर के कहने पर आप अपना घर इन्हें मत किचो मत भले किसी को दान दे दो अरे ये कौन है अब बताया था ना सर मेरा कजिन है जॉब के लिए आया है पर डेवलेप्मेंट के लिए घर सर को दे दो कि दादी का नाम कभी नहीं मिटने वाला बलकि उनकी नाम पर वहां बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स बन जाएगा यादे खुबसूरत होती है किसी के काम आये तो और खुबसूरत होती है जब लोग वहां रहने आएंगे तो दादी की आत्मा को शान्ती मिलेगी आपको इंपर भरोसा करना चाहिए मेरे पिताजी कहते थे कभी कभी भरोसा सामने वाले की नचरों में दिखाई देता है बताओ मुझे कहां साइन करना है इसकी बात माननी पड़ेगी बाबू सर तुम नहीं थे इसलिए मेरे कितने ट्रांजेक्शन रुके पड़े थे और तुम्हारे आती वो ट्रांजेक्शन चलने लगे तुम कल से जॉइन कर लो बाबू थेंक्स गड़ ब्लेस यू थेंक्यू सर डूंट मेंशन इट कि अ भी कि दो बाबू आती वेंक्शन थे अजये स्वान्डर नहीं थेंक्साट्ड़ार थेंक्शन तुम्हारे आती Jennifer कि अ कि अ कि अ पदुम्हारे आती ए भी कि भी कि थेंक्शन है रूंट वहारे, इसक्शन विद्वारी दोब्लेस फित्स है सुपप मेरा राजा बेटा पापा तु जैसा भी है मेरा बेटा है तेरा सही समय शुरू हो गया भगवानी से पूरी नजर से बचाना ये लिए तरा इडी काड़ है कॉंग्रेट्स यार रैंक्स भाई अब मेरी बारी है तू चलना है वह देखो वह ग्रेट उसका बाप किसी अच्छे लड़के से शादी करवाना चाहता है इसमें कॉंसी बड़ी बात है ये बदल जाएगा मैंने कहा था ना ये बदल जाएगा यार बड़े बाई मैंने कहा था ये एक दिन बदल जाएगा अच्छा लग रहा है मेरा भाई कॉंग्रेट्स भाई अच्छा लग रहा है वैसे तु शिस्टर से मिला क्या है सुखोया दुख सबसे पहले में अपने दोस्तों के साथ शेयर करता हूँ अच्छा लग जाएगा लेड़ पिंग कलर में आने लगे हैं ग्लास भाई अच्छा लेड़ जी की डॉट्री लॉस्टिटा जी की होने वाली बहू ने जिनका नाम है चपानी बहुत अजीब ना वैसे उन्होंने मुझे गाना अपनी सास को डेडिकेट करने के लिब कहा ह हाँ ललिता जी हम यह गाना आपकी बहु के फर्माइश पर आपको सुनाने जा रहे हैं तो सुनते रहिए विर्ची साइटी आउंकल हाई आहिल्या आओ बेटी सौ साल जी होगी तुम अच्छा तुम्हें कैसे पता कि यह गाना मुझे पसंद है चांदू ने बताया आंट आउंटी चंदू चंदू अंबरे बिटी जाओ जाओ चंदू मैं तुम्हें सप्राइज देने वाला था लेकिन तुम्हें यहां कर मुझे सप्राइज दे दिया सर सर बुली सर चंदू तू है कहां सर केफे में हो सर और ओफिस का पोचेगा दस मिट में आजाओंगा सर ठीक है इस्क्यूज में और राने में और कितना ताइम लगेगा 15 मिनाट्स शीतर तुम प्लीज कैब लेकर गर चली जाना कुझे अरजेंट ऑफिस जाना वागा था सॉरी हर पल जिये हम इंतजार में मैं बहुत से बात करता हूँ श्री राम सर मुझे तुमारे जैसे लोग पसंदें जो स्मार्ट होते हैं आई लव यू स्री राम थेंके सर अई लव यू थेंके सर मैंने मिस्टर कुष्टर राव से बात कर लिए अब सब हुक्त रहे हैं है क्या कर रहे हो तुम पोन कैसे कट हो गया गलती से हो गया क्या सॉरी सर सिंगनल वीख था अच्छा सब कुछ पॉजिटिव है वो शाम तर जवाब दे देंगे लव यू बाभू अगेन आई लव यू सॉरी चान मुझे जाना होगा क्या हुआ ये क्या हुआ जाने तुम्हें ये क्या हुआ क्यों न दिल सुन रहा दिल की सदा दिल का मैं क्या करूँ बिन मिले ये माने मुझे लगा था आचा मंदर चाने वारे है तुम चली जाओ, मैं थोड़ा बिसी हूँ तुझे मांगू मैं रभ से दुआ में हर दफा कभी होना ना मुझे से मेरे माही तू खफा हेलो चंदू, मैं कल्यानी कल्यानी पांच मिट बात फोन करता हूँ बूल रहा है पांच मिट बात फोन करेगा अच्छी प्रापटी है सर्फ कंसल्ट के लिए फैंक सर्फ स्वाई सर् उसने फोन कट कर दिया इंकेज तो सारे ओके हैं ठीके सर्फ मैं बात करता हूँ आप गया साथ चंडूड़क कर दो ή। हलो चंडू मुछल भोल रहे हूं श्री राम सर जब से तुम आए हो मेरी कमपनी और मेरा बिजनस लगता है जैसे रिंग रोड पे चल रहा है ज्वाएं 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 मक्खन मलाई की तरह फ्रेंक्ली स्पीकिंग आयोध्या में भगवान राम रहते हैं पर मेरे दिल में ये श्री राम रहता है इसलिए ये सुदामा अपने कृष्ण को एक तुछ भेंट देता है तो मुझे ऐसे क्यों देख रही तुम तु सच में काफी बदल गए हो क्या कहा मैं बदल गया हूं ये क्या कह रही हो वन मेंट हलो सर पुली सर श्री राम मेरे प्यारे बाबू कहां हो तुम मैं तुमारा इंतसार कर रहा हूं बस दस मिन में पहुंचता हूं सुरी हां तुम बाख़ाई में बदल चुके हों पहले यह खालो चापाती बहुत मस्त है खाने में क्या है तेरी प्राब्लम लड़कों को समझते क्या हो अपनी प्राब्लम बदादो बस्फ पोस इसके बाद की बुरवत मानो प्लीज यह मुझे छेड रहा था तुम इसे सॉरी बोल रहे हो अना सुम चलो यह इस कालो तुमहें पता है तुम क्या कर रहे हो तुम कितना बदल मैं नहीं पर लाँ, तुम चलो हलो यार, आज अपने मनोच का बड़्डे है, तु भूल गया क्या बस थोड़ी दिर में पॉंचता हूँ जो वह उसे बुल जारा सर, कहा हो बाबू सर, सर, मैं आ रहा हूं, सर लव यू बाबू, लव यू बाइ रमेश सर, अपने बेटे के साथ, अमेरिका गए हैं, नेक्स मन्त आएंगे, विंक ट्राव कुछी दिनों में अग्रिमेंट बना देगा, ये हजार स्क्वायर यार्ड की फाइल अप चेक कर लेगे, फिर मन्डे हम इसका रोइस्रेशन करा लेंगे, बागी फाइल्स भी और रखके, चंदु आगा, ने खावायर अख्ञाएं, एच दु आगे हमार्णा खावायर बैज तो एचारब भाई एच्छावायर। प्सक्री नि जो जो घे घूरे बोर्स गए सुनेश, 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 क्या हुवा? एडिये न, इन्हें आप रख लेजी आखिर मैं हूँ तो आपका ही बेटा बेटा, तेरा जनम हॉस्पिटल में नहीं हुआ तु नानी के घर पैदा हुआ था देखा आपने, हमारा बेटा खरा सोना है देख रहा हूँ, देख रहा हूँ जब ये किसी काम का नहीं था, तो मेरा बेटा था काम करने लगा तो तुम्हारा बेटा हो बस भी कीजिए भाइसाब, अरे सूरिया, कोई खुशखबरी लाए हो क्या ये खुशखबरी हम दोनों के परिवार के लिए ऐसा क्या हो गया मैं इसे ठीक से समझ नहीं पाया बेटा, मेरी बेटी बहुत खुबसूरत है तो मुझसे शादी कर लो जब कोई बाप तुम्हारे लिए रिष्टा लाएगा ना तब यहां आना, मैं अपनी बेटी दे दूँगा अंकल, क्या का आपने? चंदू, तो तुम्हे यह रिष्टा मंजूर है ना मेरे साथ चले बता तुम्हारे अरे, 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 अरे कहा चले तो, उसे लेकर कहा जा रहे हो यह मुझे कहा ले आए बेटा अरे, आप आए तो अंकल, इनसे कहो जो मुझसे कहा था मैंने इससे अपनी बेटी की शादी के बाद की तो यह मुझे यहा लेके आ रिया अब तो आप समझे गए होंगे, अंकल मेरी शीतन हर बेटी का बाप यही दुआ करता है कि उसका दामाद एक बहुत ही अच्छा लड़का हो खुश रहो बोल बेटा सुनमा, तो लग्की है, तुझे एक खुबसूरत बहु मिलने वाली है सुनिये तुम्हारे एक सप्राइज है क्या है? मेरी शादी फिक्स हो गई कॉंग्रेट्स कॉंग्रेट्स? कॉंग्रेट्स क्यों बोल रही हो? पता है मेरी होने वाली दुलन कॉन है? चिकेन वेट्स चपाती अच्छा मै अच्छा ना? एक्स्क्यूज मी तुम्हे पता है मैं कॉन हूँ? मैं शीतल जैन हूँ यह क्या? मैं यहां तुम्हें सप्राइज दने आया हूँ और तुम मुझे शौक दे रही हो? क्या हूँ तुम्हें? मैं चंदू हूँ कभी चंदू मेरी ताकत था पर इस चंदू के साथ मुझे बहुत डर लगता है तुमने खुद को इतना बदल दिया पर मैंने प्यार और शादी के सपने चंदू के साथ देखे थे श्री राम चंद्रमूर्थी के साथ नहीं अगर तुम वो चंदू होते तुम मेरी आँखों में ऐसे आसू नहीं आने देते हमेशा एक जैसा रहना मुश्किल है क्या? लोग इतनी आसानी से बदल जाते हैं यह सब तुमने इतनी आसानी से कह दिया तो मैं तो यह भी नहीं पता कि मैं यहां तक कैसे पहुचा हूँ सिर्फ ड्रोथ ही काफी नहीं लाइफ को जीया जाता है तुम्हें इंग बाग बताओं यह जिन्दीगी को दूसरों के हिसाब से नहीं बल्कि अपने हिसाब से जीता है अगर तुम्हें कहीं मेरा चंदू मिले तो उससे कहना उसकी शीतल इंतजार कर रही है शीतल कौन आया है? कोई श्री राम चंद्रमूर्थी है रियल एस्टेट एजिंट है तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ शीतल बचपन में खेलने के लिए रास्ते से एक कुत्ते को घर लेकर आई थी मैंने उसे समझाया वो सड़क छाप है पर वो नहीं माली उसने कहा वही चाहिए कुछ दिन बाद अचानक वो कुत्ता आलसी हो गया और उसके साथ खेलना बंद कर दिया देखो ना पापा हैपी मुझसे बात नहीं कर रहा है उसके बाद वो खुद उस कुत्ते को वापस उसी सड़क पर छोड़ाए उसकुत्ते का आलसी बनना और तुम्हारा एक सड़क छाप से लायक बनने के बीछे का कारण मैं हो कोई अपनी बेटी का हाथ तुझे देने आया है ना उसी से शादी करके खोश रहे अगर दोबारा मुझे कभी डिस्टरब किया तो जैसे मैंने तुझे अपनी बेटी की जिंदगी से बाहर निकाला है वैसे मैं तुझे तेरी जिंदगी से बाहर निकाल दूँगा श्री राम चंद्रमूर्ती आउट अगर श्री राम मत्रुवदास कृष्ण राओ का बेटा मिनर्व कॉफी शॉप पे तुम्हारा इंतजार कर रहा है अज आगे आँ अब से डॉक्यूमेंट करें करो ठीक है सर् कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर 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 सुनो किचन भी साफ कर देना ही के मैडम देखो लाइट आ गई है लक्षमी मोटर अन कर दो करती हूं मैडम कर कर किसका नाम लिखवाया है मैं तुमसे पूछ रही हूं तुम्हारी बचपन की यादे मिट न जाएं इसलिए तुम्हारे पापा ने इस कमरे को पेंट नहीं करवाया है पर ये लिखकर तुमने अपने पापा के दिल पर बहुत बड़ा जख्म दिया है अगर तुने उनके प्यार को नहीं समझा तो इसे क्या समझोगी अब तुम्हारै को प्वारा लिए अगव कर दोला ले में अगए है पाप प्वारै का है पम्हारै का है पहला है पहला उनके औरुम्हारै को वहला है क्या हुआ बेटा बापा मेरी खुशी के लिए जो कहेंगे मैं वो करने के लिए तयार हूँ बस बिला बस बाइब बस दो बस बाइब गया थो धन्क्यू भाई वाय बंदा आगया शोरी भाई या सोरी तेरी आइटम कहां गई वाय रे एरो बंदा आगया दू बोलेश कल्यानी बोलो चंदू है वहाँ मेरी बात करा वो फोन नहीं उठा रहा क्या हुआ वो शीतल और चंदू जिम्यदारियों का एसास करके मैं अपनी फैमली के करीब आ गया और खुद को बदलने में मेरा प्यार मुझसे दूर चला गया मनुझ भाई हम एक बार सिस्टर से बात करके देखते हैं कोई फायदा नहीं शीतल अलब किसी की भी बात सुनने को तयार नहीं है सब खत्म हो गय ना मिले क्यों हमें तुम मिलके भी यारा दर्द सामिले हमें पर मिला सुकू नहीं यारा ये कैसा सिला प्यार का चांद को खुबसूरत उसके दाग बनाते हैं और मुझे चंद तुम्हारे इस प्यार के बदे मैं तुम्हें कुछ भी दे नहीं पाँगे तुम मेरे साथ दोगे ना ना मंजिले ना कोई रास्ता तूटा क्यों ये दिलों का राब था अपने भाई के चेहरे पर वापिस खुशी देखना चाहते हुआ राद सामिले हमें पर मिला सुकून नहीं यारा जरा ध्यान से चेक करना ठीक है नमस्कार आईए हे कृष्णा जरा देखो सर को क्या चाहिए मेरा नाम बाबू राव है तुम जा कर अपना काम काओ मेरा बेटा आज अपनी जिम्मेदारियों को समझने लगा है उसके पीछे आपका हाथ है ये जानकर मुझे खुशी हुई पर मेरे बेटे की खुशियां चीनने वाले भी आप हैं ये जानकर मुझे बहुत दुख हो रहा है मेरी भी एक बेटी है ना सोचा था कभी ऐसा भी होगा जीना पड़ेगा तनहा जुदा होके हमें प्यार हमारा हमसे यूँ खफा होगा आवाज ना दोगे मुड के तुम हमें क्या है हुआ ये क्यूं है हुआ ये रूह से जुदा क्यूं जिस्म हुआ ये ना मन्जिले ना कोई रास्ता तूटा क्यों ये दिलों का राबता हलो चंदू शीतल की शादी तै हो गई काश मिले मिल जाए तू ऐ जंदगी यारा शिक्वे गिले हैं जोगी मिट जाए सभी यारा ये जोटा कि अपनी मां का बेटा बनने में मुझे पूरे 23 साल लगके फिर दो महिने में किसी का पती कैसे बन सकता हूं और ये अंकल फ्रेंस है ना इन्हें में दर्द हुआ आप प्लीज जाएगे शुवं करोधी कल्यानम आरोग्यम धनसंपदा शत्र बुद्धी विनाशाय धीपकाय नमोस्तुते दीपो जेवती परंब्रम दीपो जेवती जनार्दनहा दीपो हरुतु में पापम संध्या दीपो नमोस्तुते तुम बहुत खुब्सूरत हो कहीं तुम्हें मेरी नजर ना लग जाए ऐसा कुछ नहीं तुम भी बहुत सुन्दर हो तेरी सफलता देखकर मैं बहुत खुश था और मुझे नहीं पता था तेरी ये सफलता तुझे खून के आंसुरू लाएगे बिठा कैसे समझाओं औरतें ऐसी ही होती हैं हम नहीं समझ सकते अपने माह को देख दाल अच्छी बनी है कहो तो खुश हो जाती है कोई कमी निकालो तो दुखी हो जाती है उनके सुख और दुख दोनों की वजए हम ही है बिठा इन दोनों को साथ में देखकर मैं बहुत खुश थी पर जैसी हमने उमीद की वैसा नहीं हुआ इतने अच्छे लग रहे हैं तोनों साथ नहीं हम हुआ अपना हुआ है । इतने अच्छे लग रहे हैं तोनों साथ रुख जाओ, एक मिनट, बस एक ही मिनट, मुझे अपनी बेटी से एक बार बात करनी है, क्या तू जानती है कि जब तू पैदा हुई थी, तो मैं तुझे क्या बुलाता था, अपनी मा, तू मेरी मा है रे, तुझे एक IAS पती ही मिले, मेरी इस विचार धारा को बदलने के लिए, मैं पिछले दो दिनों से बेचैन ही महसूस कर रहा हूँ, अब तो बता दे चंदू के बारे में, आपो चंदू नहीं रहा, पापा, पापा, पर मैंने ये तो सोचा ही नहीं कि मैं उसकी खुशिया नहीं बल्कि तेरी खुशिया छीन रहा हूँ, पेक बड़ अंकल, आप अपनी बेटी की शादी एक परफेक्ट लड़के से करना चाहते हैं ना, पर यहां कोई परफेक्ट नहीं है, ना आप नमे और ना आपका वह आईस दुला, यहां तक कि शीतल भी परफेक्ट नहीं है, शादी के लिए पती-पत्नी एक दूसरे के लिए परफेक्ट होने चाहिए, अंकल, पता है आप एक बाप के तौर पर फेल कब होंगे, जब आपकी बेटी की जिन्दगी की सबसे खुबसूरत पल में उसकी आँखों में आशो होंगे, अंकल, उसकी आँखों में आशो देखकर आपका अपने फेलिर होने का एसास होगा, जब एक लड़की को मंगल सूतर पहनाया जाता है, तो उसके चहरे पर खुशी होती है, और आशो तब होते हैं, जब वो विदा होती है, पर मेरी बेटी की आँखों में, इस मंगल सूतर के बांधने की खोशी नहीं होगी, ये सब मुझे उस चंदू ने बताया था उस दिन, वो तुझसे बहुत प्यार करता है, मेरी बात सुन, मैंने उसे आश तर्ग बलत समझा, अगर चंदू श्रीराम मुर्ती में नहीं बदलता, तो मैं ये शादी बीच में रोखने के बारे में सपने में भी नहीं सोचता, इंसान जब बदलता है, तो उसके प्यार करने का नजरिया भी बदल जाता है, पर प्यार नहीं बदलता, वही वही चंदू तेरे लिए करेक्ट है बिटा सच क्या रहा हूं जा बिटा इस समाद से और इस इज़त से कई ज्यादा बढ़कर मेरी बेड़ी के खुशी है मेरे लिए मैं आप सबसे माफी चाहता हूं आप लोग बैठिये प्लीज प्लीज बैठिये सॉरी जा बेठां जा हुआ जा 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 मैं तब कन्फ्यूज हो गया था पर फ्रस्टेशन में मुझे तू मिल गया था उसने कहा कि मैं चंदू नहीं इसलिए मैं उसे पसंद नहीं हूँ उसके बाप ने मुझे श्री राम मूर्ती बना कर मेरा कंपेर एक कुत्ते से कर दिया तुम लोग कमेंट करते रहे करते रहे असल में प्रॉब्लम क्या था भाया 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 मेरी बातों को दिल पे मतलो भाया क्या बोला दिल पे ना लू इसे कॉमेंट और कॉम्पलेमेंट में फर्क समझा दो यह क्या तुमने कहा था मैं चंदुने श्राम चंद्रमूर्ती हूं अब यहां क्या कर रही हो अब तुम जैसे भी हो मुझे पसंद हो अब तुम जैसे भी हो इस प्यार को क्या नाम दो कुछ सवालों के जवाब नहीं होते जानता हूं प्यार कोई कारोबार नहीं है लेकिन जिन्दगी को खुशाल बनाने के लिए ऐसा कारोबार करना ही पड़ता है पर उने कभी मत भूलना जो अपनी जिन्दगी को छोड़कर तुम्हें अपनी जिन्दगी मागते हैं ये टाई क्यों बान रही हो असिस्टिंट मैनेजर को थोड़ा डिगनिफाइड दिखना चाहिए ये टाई क्यों पुआएगगः ये ये धिवे जिन्दगी मागते हैं ये लाई ये लगदर धिछीन कें वे ये ये लीडे से लेडि़ में बाई एक वेड़े ले रिए और भामिइक सेट्रों हो जाई बाई भानेजर बाई सीने से जो तू लगा दिल ने मेरे कहा मैं तेरा तू मेरा तूने जो यूँच हुआ सासों ने ये कहा मैं तेरा तू मेरा मैं भी फिदा हो गई तुझ पे दिल भी हुआ फ़ना कसम से तू छुपे प्यार तो था ही ये होना लव में दिल तो था खोना मुझे को तेरा ही था होना एक दिन ये ही था होना प्यार तो था ही ये होना रंग में तेरे ही था ढलना रूह में तेरी था रहना प्यार तुझ को ही था करना प्यार तुझ को तेरे ही था था ही ये होना तुझ में मैं हूँ ढला, मुझ में तू है मिला, दिल में, रूह में ख्वाबों में अक्स तेरा, ख्यालों में रक्स तेरा, दिन में, रात में दिल को जुनू है चरहा तेरा, मुझ बे सुरूर चरहा नशा तेरा I miss you मैं लिखता हूँ, I love you मैं कहता हूँ, सांसों में है रहता तू, बातों में है रहता तू I miss you ये कहता हूँ, I love you ये कहता हूँ, सांसों में है रहता तू, बातों में है रहता तू बातों में रहता हूँ झाल झाल